दोस्तों आज की इस वीडियो में है हमारे पास वीवो की तरफ से आने वाला वीवो का T one five G और ये एक budget range five G phone है। और अगर आप एक फाइव जी फ़ोन लेने का इरादा बना रहे हैं तो ये आपकी चॉइस लिस्ट में ज़रूर से होना चाहिए। ये फ़ोन मेरे को मिला है डी के जी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। और नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने पसंदीदा channel S R J tech world पर, जहां पर मैं आपके लिए इसी तरीके से ढेर सारी अनबॉक्सिंग्स लेकर आता हूँ। तो चलिए ओपन कराते हैं इस फोन को, देखते हैं कि क्या खास रहेगा इसमें आपके लिए। तो दोस्तों ये रहता है वीवो की तरफ से आने वाला vivo T one five G और बॉक्स की पैकिंग को देखेंगे तो आपको एकदम जो है अलग सी पैकिंग देखने को मिल जाएगी। जो आजकल वीवो में पैकिंग आ रही है वो उससे काफ़ी ज़्यादा हटकर आपको जो है यहाँ पर बॉक्स मिल जाता है। प्रोसेसर यहाँ पर स्नैपड्रैगन नाइन सिक्सटी फाइव रहता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट रहेगा और साथ ही इसकी स्लिम डिज़ाइन रहती है। तो एक एक के बारे में डिटेल से बात करेंगे, तो फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं कि यहाँ पर बॉक्स के अंदर क्या क्या रहता है। तो बॉक्स के अंदर सबसे पहले तो ये आपको एक अलग सा सेक्शन मिल जाता है और इस सेक्शन से बाहर निकालते हैं केस कवर को। तो ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क रहेगा और ये केस कवर रहता है। ओवरऑल क्वालिटी की बात करें तो कॉर्नर्स थोड़े से टफ रहेंगे, जिसमें कि आपका फ़ोन सेफ एंड सिक्योर नजर आएगा और साथ ही समय के साथ साथ ये पीला तो पड़ ही जाता है। और साथ में मिल जाता है आपको बॉक्स के अंदर एक हैवी सा चार्जर। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे इस चार्जर की आउटपुट रेटिंग को तो यहाँ पर आपको नाइन वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग देखने को मिल जाती है। ओवरऑल साइज वाइज काफ़ी कॉम्पैक्ट रहता है और यहाँ पर आपको जो है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ साथ एटीन what का फास्ट चार्जर मिल गया है, ये एक बहुत अच्छी बात है। एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन रहती है और साथ में रहती है आपकी एक छोटी सी टाइप सी केबल, जिसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओवरऑल साइज इसका भी काफ़ी कमाल का रहेगा और मिल जाता है बॉक्स के अंदर आपको ये प्यारा सा फोन। तो इसके बारे में आगे जाकर बात करेंगे, फटाफट एक बार इस फोन को सेटअप करा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस फोन को सेटअप करा लिया है। सबसे पहले अगर हम डिस्प्ले को देखते हैं तो six point five eight inches का I P S L C D panel देखने को मिल जाता है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आएगा। ये स्मूथनेस आप फील भी कर सकते हैं जब यहाँ पर आप स्क्रीन पर स्क्रॉल करेंगे तो ये आपको काफ़ी कमाल का फीचर मिल जाता है कि I P S L C D panel हालांकि दे रख दे रखा है, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसे काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन रहेगा, जिसकी वजह वजह से पिक्सल डेंसिटी यहाँ पर आपकी four zero one pixel per inches की होने वाली है। यहाँ पर आपको छोटा सा वाटर ड्रॉप नॉच मिल जाती है, जिसमें कि आपका सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा रहता है, जिससे कि आप टेन एटी पिक्सल की video thirty F P S पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। बात इसके ऊपर की तरफ की करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। साइड में आपका रहेगा साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और साथ में ये आपकी वॉल्यूम कीज। दूसरी तरफ आपको एकदम नीट एंड क्लीन दे रखा होता है और अपर सेक्शन में देखेंगे तो एक यहाँ पर छोटा सा आपको सेकेंडरी माइक दे रखा होता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए और साथ ही यहाँ पर आपका सिम स्लॉट रहता है। अब देखना ये होगा कि ये सिम स्लॉट कौन सा रहेगा आपका, तो फटाफट एक बार इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो इसमें आपको मिल जाता है आ, एक छोटा सा डेडिकेटेड सिम स्लॉट नहीं मिला है। तो यहाँ पर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा, जहाँ पर आप या तो दो सिम लगा सकते हैं या एक सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड। तो ये एक छोटा सा पॉइंट रहेगा इस फ़ोन के बारे में। नीचे की तरफ आपको वही सारी जानी पहचानी सी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि ऑडियो जैक हो गया, एक छोटा सा माइक हो गया, टाइप सी पोर्ट हो गया और साथ ही ये स्पीकर्स हो गए। तो ये सारी चीज़ें तो आपको देखने को मिल ही जाती हैं इस फ़ोन में। और एक ट्रेडिशनल इस मेन्यू दे रखा होता है इस फ़ोन का। और अगर इसके पीछे की तरफ देखा जाए तो सबसे जो अट्रैक्टिव चीज़ यहाँ पर लग रही है वो इसका कैमरा सेटअप लग रहा है, जो यहाँ पर एक यूनिक स्टाइल दे रखी होती है कैमरा की। यहाँ पर आपको एक छोटी छोटी दो रिंग्स दे रखी होती हैं जो कि देखने में बहुत अट्रैक्टिव लग रही हैं और फाइव जी की बैजिंग भी देखने को मिल जाती है। दूर से देखने पर ऐसा लगेगा जैसे कि यहाँ पर डुअल कैमराज है, बट यहाँ पर ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट है जो कि आपके fifty plus two plus two megapixel के रहते हैं। और साथ ही यहाँ पर आपको जो है एल ई डी फ्लैश एक छोटा सा दे रखा होता है। नीचे की तरफ आपको वीवो की बैजिंग मिल जाएगी और आप देख सकते हैं मैट फिनिश दे रखा होता है और साथ ही काफ़ी शाइनी सरफेस इसका रहता है। हालांकि यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेम को तो ये प्लास्टिक फ्रेम ही रहेगा और स्क्रैचेस वगैरह भी इसमें आपको हल्के फुल्के एक लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पर इसे कवर में लगा के रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। चलते हैं भाई फ़ोन के अंदर, देखते हैं कि क्या क्या मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर। और चलते हैं एक बार सेटिंग की तरफ और देखते हैं कि भाई यहाँ पर आपको अबाउट फ़ोन सेक्शन में क्या क्या दे रखा होता है। तो ये नीचे की तरफ आपको एक छोटा सा अबाउट फ़ोन सेक्शन देखने को मिल जाता है। फन टच ओ एस पर ये फ़ोन आपका ऑपरेट करेगा और साथ ही प्रोसेसर देखा जाए तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव रहता है और नैनो रिव्यू वेबसाइट के हिसाब से अगर हम इसकी रेटिंग देखते हैं तो ये इक्यावन की होती है और एक सी ग्रेड प्रोसेसर इसे मार्क किया गया है। आ, ये एक बहुत अच्छी बात है कि इसमें आपको एक अप्रॉक्स गेमिंग प्रोसेसर दे रखा होता है जिसमें कि गेमिंग की परफॉर्मेंस बहुत स्मूथ रहेगी। और यहाँ पर आपको फोर जी बी रैम को एक्सपेंड करने के भी ऑप्शंस दे रखे होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, यानी कि अगर आप इसे फोर जी बी रैम के वेरिएंट में खरीदते हैं तो चार जी बी आप इसमें और एक्सपेंड कर पाएंगे। ये एक बहुत अच्छी बात रहेगी। एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पर आपको ट्वेल्व दे रखा होता है जो कि अपडेटेड रहेगा, जो कि काफ़ी बेहतर रहेगा लॉन्ग टर्म में अगर आ, अगर आप इस फ़ोन का इस्तेमाल करने जा रहे हैं तो। और ये सारी चीज़ें यहाँ पर इसे खास बनाती है। वेरिएंट के ऑप्शन आपको काफ़ी मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप इसे लोअर वेरिएंट में भी लेते हैं तो एक्सपेंड का ऑप्शन तो मिल ही गया है, तो कोई दिक्कत वाली बात इसमें आपको नहीं मिलेगी। चलते हैं भाई यहाँ पर ब्राइटनेस अभी थोड़ी सी मेरी यहाँ पर मिनिमम है और अगर आप देखेंगे तो अभी इसकी जो है ब्राइटनेस को थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं ताकि आप इसे और अच्छे से देख पाएँ, क्योंकि यहाँ पर बात करने जा रहे हैं अब हम कैमरा की। और कैमरा की बात करते हैं तो सामने की तरफ एक छोटा सा फ्लावर पॉट टाइप का रखा है, उसकी पहले फ़ोटो क्लिक कर लेते हैं नॉर्मल सेंसर पर। और उसकी फ़ोटो को अगर हम देखेंगे तो कलर्स तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारे आ रहे हैं और शार्पनेस भी काफ़ी अच्छी मेंटेन करता हुआ ये दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि कलर्स में आपको किसी भी तरीके की कोई शिकायत नहीं मिलेगी और कहीं ना कहीं यहाँ पर डिस्प्ले एक बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। यहाँ पर आपको पचास मेगापिक्सल का भी सेंसर दे रखा होता है जिसे कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए भैया तलाश करते हैं पचास मेगापिक्सल के भाई सेंसर की, तो कहाँ पर ये आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको ये मिल जाता है ऑप्शन जिसे कि आप देख सकते हैं। एक फ़ोटो को मैं कर लेता हूँ क्लिक और कराते हैं भाई जूम। और यहाँ पर सामने एक छोटा सा बुक्स वगैरह रखी हैं उसकी फ़ोटो को भी क्लिक कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस फोटो की जो कि मैंने पहले क्लिक करी थी, तो वो आपकी ये रहेगी। आप देख सकते हैं कि जूमिंग क्वालिटी आपको काफ़ी इंक्रीज़ होती हुई दिखाई देगी और शार्पनेस तो अपना वैसे ही ठीक रहता है जैसे कि पहले आपको देखने को मिल गया है, और कलर वगैरह बहुत प्यारे आ रहे हैं, ये बात तो आप देख सकते हैं। और अगर एक जो मैंने पीछे बैकग्राउंड की तरफ कुछ बुक्स रखी थी उनकी फ़ोटो क्लिक करने की कोशिश की है, तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक डिटेल मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर जो एक बॉक्स रखता है रखा हुआ है इसमें एफ फोर्टी वन तो लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, बट ये जो बुक्स रखी है इनके टाइटल आप नहीं देख पाएंगे। तो मुझे लगता है कि भाई फिफ्टी मेगापिक्सल का सेंसर है, तो ऐसे में आ, आ, किसी भी तरीके का कोई इशू मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि फिफ्टी मेगापिक्सल में आपको लगभग इतनी ही क्लियरिटी मिलती है। तो कैमरा तो अपनी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त देता हुआ दिखाई देगा। अब देखना होगा भाई इसकी सेल्फी के बारे में कि भाई सेल्फी की परफॉर्मेंस कैसी रहती है। तो भाई यहाँ पर फोकस कर लेते हैं अपने फेस पर इसे और देखते हैं कि भाई परफॉर्मेंस कैसी रहेगी। तो यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो को क्लिक किया हुआ है और आप देख सकते हैं कि शार्पनेस बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है और मतलब मैं तो काफ़ी खुश हो जाता हूँ इसकी परफॉर्मेंस देख के, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शार्पनेस में किसी भी तरीके की कोई कमी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही कलर्स वगैरह भी बहुत प्यारे आ रहे हैं। लेकिन जब मैं इसे फ़ोटो क्लिक कर रहा था तो मेरे को जो पीछे की दीवार थी वो वाइट नज़र आ रही थी, लेकिन जब फ़ोटो मेरे सामने फाइनल प्रीव्यू आ गया इसका, तो मेरे को ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं पूरी तरीके से जजमेंट करता है इसका कैमरा कलर्स के साथ, जो कि मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है इसके कैमरा की परफॉर्मेंस। तो फिलहाल अभी आप इसकी कुछ पिक्चर सैंपल वगैरह देख रहे होंगे, कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी लगी है। और यहाँ तक अगर आप आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और वीडियो इंटरेस्टिंग लग रही हो तो वीडियो को लाइक भी कर ही दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में। और दोस्तों जैसे ही आप लगाते हैं साइड माउंटेड रहता है, काफ़ी तेज़ी से ओपन हो जाता है, कोई दिक्कत वाली आपको बात समझ में नहीं आएगी इसमें। एक बार में काफ़ी तेज़ी से रिकॉग्नाइज कर रहा है, ये एक बहुत अच्छी बात रहती है। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर तो काफ़ी लाजवाब देखने को मिला है। बात फेस लॉक ही करते हैं तो ये भी बहुत फास्ट है, आप जैसे ही ऑन कराकर सामने लाते हैं तो किसी भी तरीके की कोई दिक्कत समझ में आपको आ नहीं रही है। तो बहुत फास्ट यहाँ पर आपको फेस लॉक भी दे रखा होता है। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस लॉक के मामले में भी ये फ़ोन काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देता हुआ आपको दिखाई देगा। चलते हैं इसके फाइनल रिव्यू में, देखते हैं कि ये फ़ोन आखिर आपके लिए क्यों खास हो जाता है। तो दोस्तों अनबॉक्सिंग के बाद मैं फाइनली इस कंक्लूजन पर पहुंचा हूं कि इसमें बहुत सारे फीचर्स ऐसे मिल जाते हैं जो कि इसे एक कंप्लीट स्मार्टफोन बनाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात इसकी डिस्प्ले की करते हैं तो यहाँ पर आपको जो I P S L C D panel full H D plus के रेजोल्यूशन के साथ मिला है, उसके साथ जो कॉम्बिनेशन मिल गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट का, वो बहुत ज़बरदस्त रहता है। यानी कि जब आप इसमें गेमिंग वगैरह करेंगे ना तो एक अलग लेवल की स्मूथनेस आपको फील होने वाली है इस फोन में। साथ ही जो इसका प्रोसेसर रहता है ना वो भी अपने आप में काफ़ी बेहतर है, तो गेमिंग का मतलब आप ये समझ जाइए कि बहुत सही रहेगा इसमें। साथ ही वेरिएंट ऑप्शन भी बहुत बेहतर मिल गए हैं इसमें आपको, साथ ही रैम एक्सपेंशन भी मिला है। तो कुल मिला के सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है इस फोन के साथ। अगर आप गेमिंग करने वाले हैं तो ये आपके लिए एक कमाल की चॉइस रहेगी। नेक्स्ट आता है इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग रहती है, कॉम्बिनेशन ठीक ठाक है आपका। नेक्स्ट जो पॉइंट मेरे को लगा है कैमरा का। कैमरा आपको जो ऑप्शन दे रखा है फिफ्टी मेगापिक्सल का वो बहुत ज़बरदस्त है। साथ ही जो शार्पनेस देखने को मिल जाती है, जो इमेज की क्वालिटी देखने को मिली है, वो भी इसे बहुत ज़्यादा खास बनाती है। तो इसकी ओवरऑल सेल्फी कैमरा हो फिर चाहे बैक कैमरा हो, कैमरा की परफॉर्मेंस में मैं इसे मतलब एकदम कमाल का अप्रिशिएट करता हूँ कि मुझे कम से कम ये बहुत पसंद आई है। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इसके लुक को लेकर आता है। एक डिसेंट लुक के साथ आपको ये फोन मिल जाता है। जब आप इस तरीके से लगाओगे तो एक सिंपल फोन वाली फीलिंग आएगी। हालांकि यहाँ पर इतना भी सिंपल नहीं है, यहाँ पर आपको हल्की सी चमक भी देखने को मिल जाएगी, लेकिन ओवरऑल जो इसकी डिज़ाइन है वो अपने आप में काफ़ी मज़ेदार है। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये फ़ोन की डिज़ाइन आपको कैसी लगी है, साथ ही ये फ़ोन आपको कैसा लगा है, इसका कौन सा फीचर आपको सबसे बेहतरीन लगा है, ये बात भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो लाइक भी कर ही दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।